हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। आज हम देखेंगे Quadratic formula कैसे Derive कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई ये Quadratic equation है, x square plus b x plus c equal to zero, जहाँ पे a b c any number है। सबसे पहले हम देखते हैं कि equation को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक equation x square minus x minus three equal zero, तो इसे हम Quadratic formula लगा के सॉल्व कर सकते हैं, जिसे हम Sridhracharya formula के नाम से भी जानते हैं, या इसे हम एक परफेक्ट square बना के इसका रूट निकाल सकते हैं। तो अभी हम फार्मूला Derive कर रहे हैं, तो इसे हम परफेक्ट square बनाने का ट्राई करते हैं। परफेक्ट square बनाने के लिए जो ये फर्स्ट टर्म है, इसका जो कोफिशिएंट होना चाहिए वो वन होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे वन नहीं है तो इसे हम वन बनाएंगे, अगर यहाँ पे वन है तो चलिए हम देखते हैं इसे हम कैसे परफेक्ट square बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस थ्री को राइट हैंड साइड ले जाएंगे तो ये हो जाएगा प्लस थ्री। अब हम क्या करेंगे, जो यहाँ पे x है इसका जो कोफिशिएंट है इसके हाफ का square दोनों साइड ऐड कर देंगे। यहाँ पे वन है, इसका हाफ हो जाएगा वन बाई टू, इसका square हो जाएगा ये। इधर भी हम इसको ऐड कर देते हैं। तो देखिए ये परफेक्ट square हो गया, x minus one by two का होल square, और ये हो जाएगा थर्टीन बाई फोर। तो अगर हम दोनों साइड का रूट ले लें, square रूट ले लें, तो ये हो जाएगा x minus one by two equal to plus minus root over thirteen by four. यहाँ से x की वैल्यू आ जाएगी one by two plus minus root over thirteen by four. तो देखिए यहाँ से x की वैल्यू, x का वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट कर लिया। वैसे हम अब इस equation को परफेक्ट square बनाने का ट्राई करते हैं। तो यहाँ पे कोफिशिएंट वन नहीं है, तो सबसे पहले हम इसे वन बनाएंगे, ए से हम पूरे equation को डिवाइड कर देंगे। तो ये हो जाएगा x square plus b by a into x plus c by a equal to zero by a. ये हो गया x square plus b by a into x plus c by a equal to zero. यहाँ पे ए ए कैंसिल हो जाएगा। तो अभी सी बाई ए को हम राइट हैंड साइड लेकर चलते हैं, x square plus b by a into x equal equal to minus c by a. अभी हमने यहाँ पे जो इसका कोफिशिएंट है इसके हाफ के square को ऐड किया था दोनों साइड में। तो देखिए यहाँ पे इसका कोफिशिएंट है बी बाई ए, तो इसका हाफ हो जाएगा बी बाई टू ए। तो इसको हम इसके square को दोनों साइड ऐड कर देते हैं, बी बाई टू का होल square इधर भी ऐड कर देते हैं, ये हो गया। तो देखिए ये एक परफेक्ट square बन गया, x plus b by two a का whole square equal to minus c by a plus b square upon four a square. देखिए यहाँ पे फोर ए square है, यहाँ पे ए है, अगर इसको ऐड करना है तो हम इसको भी फोर ए square बना देते हैं। इसमें हम फोर ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा फोर ए square. अगर हम डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर में फोर ए से मल्टीप्लाई करें तो हमें न्यूमरेटर में भी फोर ए से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये हो जाएगा minus four a c upon four a square plus b square upon four a square. तो इसका एलसीएम ले लेंगे तो हो जाएगा b square minus four a c upon four a का square. तो यहाँ से आ जाएगा x plus b by two a. अगर हम इसका square root ले लें तो ये हो जाएगा plus minus root over b square minus four a c upon two a. देखिए ये फोर ए square है तो यहाँ पे टू ए आ जाएगा और ये square root में प्लस माइनस के साथ b square minus four a c. तो यहाँ से देखिए एक्स का रूट आ गया x equal to minus b by two a plus minus root over b square minus four a c upon two a. X के दो रूट आ गए, minus b by two a plus root over b square minus four a c upon two a और minus b by two a minus root over b square minus four a c upon two a. तो देखिए इस equation को अगर हम इस फार्मूले से सॉल्व करना चाहें तो ए की वैल्यू हो जाएगी वन, बी की वैल्यू हो जाएगी माइनस वन और सी की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री। अगर हम ए बी सी का वैल्यू इस equation में पुट कर दें तो हमें ये आंसर मिल जाएगा। तो ये हो गया, यही फार्मूला है Quadratic equation का, जिसे हम Sridhracharya formula के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thanks for watching the video.